Hello friends, welcome to my channel. तो एक बहुत बड़ी खुशखबरी है वैसे प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए जो ईमानदारी पूर्वक परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। अब देखिए साहब, नीट के एग्ज़ाम में कोटा से पकड़े गए हैं कुछ मुन्ना भाई, कुछ कैंडिडेट जो एग्ज़ाम दे रहे थे दूसरे के बदले में, और कुछ हेड जो सात आठ साल पहले खुद ही सेटिंग वेटिंग से वहाँ एग्ज़ाम पास किया था, वहाँ से पास होने के बाद मेडिकल ऑफिसर बन गया है और अभी कहीं का वो मेडिकल ऑफिसर फ़िलहाल मुझे वो ध्यान बात नहीं रहा, तो उससे पकड़ा गया है और साथ ही साथ कुछ मुन्ना भाई को भी पकड़ा गया है। और ख़बर ये आ रही है कि अब ये neet exam से रिलेटेड पहले अभी तो चल रहा है, उससे रिलेटेड जहाँ जहाँ इसका है, कुछ वाराणसी से पकड़े गए हैं तो कुछ और कहीं से, लखनऊ ये सबसे, ठीक है ना। और इसका लिंक पता चला है कि ये पटना से रिलेटेड है। तो सबसे ज़्यादा दोस्तों सबको पता है कि लिंक पटना में ही है, क्योंकि बिहार के बच्चे सबसे ज़्यादा कंपटीशन को फेस करते हैं। बिहार हो, इधर यूपी हो और राजस्थान, तो इसका लिंक यदि मिलेगा तो राजस्थान, यूपी और बिहार में ही। तो पटना तो इसका मेन हेड ऑफिस है ही ऐसे फर्जीवाड़ों करने वाले का। तो पुलिस एक्शन में ये है कि अब पूरे भारत में इस तरह का जहाँ भी रैकेट चल रहा है उसको खंगाला जाएगा और पकड़ा जाएगा। तो मैं चाहता हूँ कि पुलिस थोड़ा इस पे भी ध्यान दे। BSssc, ssc, railway, banking के एग्ज़ाम, ये सब के एग्ज़ाम में भी उससे ज़्यादा धांधली होता है और इसके भी रैकेट का जो सरगना है मेनली साहब पटना में ही बैठा हुआ है। तो आप थोड़ा इस पे भी ध्यान देकर इस रैकेट को भी समाप्त करने की कोशिश करें। इधर सात आठ सालों में जिन्होंने भी नौकरी लिया है, मतलब कि इस तरीके से मुन्ना भाई के तरीके से यदि जिसने भी नौकरी ली है उसको हटाइए, तभी सभी ईमानदार छात्रों के साथ न्याय हो सकेगा। और इस प्रकार के वीडियो में हमेशा बनाता रहूँगा दोस्तों। मुझे तो फ़िलहाल सर्दी था, तबीयत ख़राब था, लेकिन आज जब मैं ये न्यूज़ सुना तो मैं गदगद हो गया कि चलो किसी के साथ तो न्याय हो रहा है, कम से कम मेडिकल वाले क्षेत्र, उधर इंजीनियरिंग वाले क्षेत्र वाले छात्रों के साथ तो कम से कम न्याय हो रहा है। तो ये न्याय की बात यदि पुलिस एक्शन में आई है तो इस एक्शन को और बढ़ाए। और इधर bssc, ssc है, आपका rrb है, रेलवे के बहुत सारे एग्ज़ाम होते हैं, banking के बहुत सारे स्तर पे बहुत सारे एग्ज़ाम होते हैं, सब जगह सेटिंग वेडिंग है दोस्तों। मैं ईमानदार दोस्तों, ईमानदार दोस्तों के लिए हमेशा ईमानदारी से बात करूंगा। जो ईमानदारी से जॉब लिए हैं उनके लिए बहुत खूब, और जिन्होंने ईमानदारी से जॉब नहीं लिया है तो इस प्रकार के रैकेट को समाप्त करिए, क्योंकि बहुत हुआ दोस्तों, बहुत हुआ, ये सब धांधली नहीं चलेगा। क्योंकि गद्दार सा जितने भी गद्दार हैं सारे शेर बने हुए बैठे हैं, ईमानदार जो हैं बेचारे बनकर बैठे हुए हैं।
तो ये नहीं चलेगा। यदि मोदी जी कहते हैं कि मैं एक बेहतर भारत बनाने के लिए तत्पर हूँ तो बेहतर भारत बनना चाहिए, और नहीं बने तो फिर जुमलेबाजी से काम अब नहीं चलेगा। तो इस video को आप जल्द से जल्द अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। ठीक है, धन्यवाद।